Pakistan से इस समय बड़ी खबर आ रही है। बम धमाके में नौ चीनी और तीन पाकिस्तानियों के मरने की खबर है। ये धमाका एक बस में हुआ है। ये बस खैबर पख्तूनख्वा से के दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तरफ जा रही थी, तभी रास्ते में ये धमाका हुआ। जिन नौ चीनी नागरिकों की जान गई वो इसी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में काम करते थे, जबकि जिन तीन पाकिस्तानियों की मौत हुई है वो सुरक्षा बल के जवान बताए जा रहे हैं। तो बहुत बड़ी खबर Pakistan से इस समय आ रही है। Pakistan के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में ये धमाका हुआ है एक बस में। धमाके में Pakistan के तीन सुरक्षाकर्मी मारे गए, चीनी नागरिकों की भी जान जाने की बात सामने आई है। नौ चीनी नागरिकों की जान गई है। इसी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पर वो काम कर रहे थे चीनी नागरिक, बस में सवार थे ये सभी। बस में ये धमाका हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में ये बड़ा धमाका, तीन पाकिस्तानी जवानों की मौत। दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तरफ ये बस जा रही थी खैबर पख्तूनख्वा से, रास्ते में ये धमाका हुआ जिसमें नौ चीनी नागरिकों की मौत हुई है। वो इसी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में काम करते थे। तीन पाकिस्तानी जवानों की भी मौत हुई है, सुरक्षा बल के जवान थे ये। तो दो तस्वीरें आपके सामने, तीन पाकिस्तानी जवानों की इस हादसे में जान गई और चीन बोला बम अटैक हुआ है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में काम करते थे और क्योंकि अब चीनी नागरिकों की इसमें मौत हुई है तो ये मामला जरूर बड़ा होगा। धमाके में तीन पाकिस्तानी जवानों की मौत, लेकिन पाकिस्तानी अपनी नाकामी पर पर्दा डालने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। Pakistan की तरफ से कहा जा रहा है कि ये कोई हमला नहीं था बल्कि हादसा था, लेकिन चीन ने Pakistan के इस झूठ की पोल खोलकर रख दी है। चीन की तरफ से साफ साफ कहा गया है कि ये हादसा नहीं, बम अटैक था। बस को धमाके के जरिए निशाना बनाया गया जिसमें अब तक उसके नौ नागरिक मारे गए हैं। दूसरी तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने इसे बॉम्ब अटैक कहा है। यानी एक बार फिर Pakistan दुनिया के सामने बेनकाब हुआ है। चीन ने इस हमले के बाद Pakistan में रह रहे अपने नागरिकों को हाई अलर्ट पर रहने को कहा है। ये झाओ लाइजियान प्रवक्ता हैं चीनी विदेश मंत्रालय के, वो लिखते हैं Pakistan के खैबर पख्तूनख्वा में हुए बम अटैक से चीन को बड़ा झटका लगा है। वो इस घटना की निंदा करते हैं। चीन घटना से प्रभावित चीनियों के साथ पाकिस्तानी लोगों के प्रति संवेदना व्यक्त करता है।
और इसी पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय जुड़ रहे हैं। प्रणय, इस पूरे मामले को कैसे समझा जाए? चीन कहता है कि बॉम्ब अटैक हुआ है, Pakistan कहता है, Pakistan के कुछ और शब्द हैं, क्या मायने निकालें इस पूरे बातचीत के?
बिल्कुल शोभना, दोनों देशों के बीच में फिलहाल इसको लेके मतांतर नजर आ रहा है। Pakistan इसे हादसा बता रहा है। Pakistan के अनुसार आज सुबह कोहिस्तान, जो खैबर पख्तूनख्वा का कोहिस्तान इलाका है, वहां पर ये जो बस जा रही थी दासो हाइड्रो पावर के खिलाफ के, के लिए, ये खड्ड में गिर गई और खड्ड में गिरने से जो जो उसका गैसोलीन टैंक था उसके अंदर धमाका हुआ है और उसके अंदर उसके कारण ये हादसा हुआ है, जिसके अंदर नौ चीनी नागरिकों और चार पाकिस्तानी नागरिकों की मौत हुई है। लेकिन जो चीन की तरफ से केवल ग्लोबल टाइम्स का बयान ही नहीं, चीनी दूतावास जो Pakistan में इस्लामाबाद में है उसकी तरफ से जो आधिकारिक बयान जारी किया गया है उसमें भी न केवल इसे धमाका कहा गया है बल्कि इस चीज को लेकर गहरी चिंता जताई गई है। चीनी अधिकारियों ने तत्काल पाकिस्तानी सेना के उच्च अधिकारियों से संपर्क किया है और साथ ही इस चीज के ऊपर सख्त ऐतराज भी जताते हुए अपने नागरिकों को, सभी नागरिकों को आगाह किया है कि बेहद सावधानी बरतें, क्योंकि Pakistan के अंदर हालात जो हैं वो निश्चित रूप से सुरक्षा का की चिंता का कारण हो सकते हैं और इसके मद्देनजर अनावश्यक न तो केवल बाहर बाहर निकले और बल्कि इसके अलावा बेहद सावधानी बरतें, खास तौर पर अगर कहीं भी आना जाना हो उस चीज को लेकर।
जी
तो निश्चित रूप से ये बताता है कि चीन को कहीं ना कहीं आशंका है इस चीज को लेकर शोभना कि जो हालात हैं, जिस तरीके की स्थितियां हैं, उसमें उसके नागरिकों के खिलाफ और भी अटैक हो सकते हैं।
जी बिल्कुल।
वैसे इसके पहले भी यह कोई पहला मौका नहीं है, इसके पहले भी चीनी इंजीनियर्स के खिलाफ हमले होते रहे हैं और खासतौर पर मौजूदा हालात के अंदर इस चीज की आशंका बढ़ रही है क्योंकि सी पी।
जी बिल्कुल प्रणय, जिस तरीके से चीन कुछ कह रहा है, Pakistan कुछ कह रहा है, कहीं ना कहीं एक बार फिर Pakistan की पोल पट्टी खुलती नजर आ रही है। आगे बढ़ते हैं, जम्मू कश्मीर में आज सुरक्षा बलों को बहुत बड़ी कामयाबी मिली। तीन आतंकवादियों को ढेर कर दिया गया। इनमें से एक आतंकवादी पाकिस्तानी है जबकि दो लोकल हैं। इस साल अब तक छिहत्तर आतंकियों को का खात्मा किया जा चुका है।
जम्मू कश्मीर का पुलवामा एक बार फिर गोलियों की आवाजों से गूंज उठा। सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हुई। सुरक्षा बलों को पुख्ता खुफिया जानकारी मिली थी कि पुलवामा टाउन में दो से तीन आतंकी छिपे हुए हैं। इसके बाद सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन लॉन्च किया। इस एनकाउंटर में लश्कर का एक पाकिस्तानी और दो लोकल आतंकी मारे गए। मारे गए पाकिस्तानी आतंकी का नाम एजाज उर्फ अबू हुरैरा। अबू हुरैरा लश्कर तैयबा का टॉप कमांडर था। अबू हुरैरा श्रीनगर और पुलवामा में सक्रिय था।
कल इवनिंग में श्रीनगर पुलिस को एक इत्तला मिली थी कि पुलवामा टाउन में तीन टेररिस्ट एल ई टी के छिपे हुए हैं। तो Srinagar police, Pulwama police, army, C R P मिलकर कॉर्डन किया। कॉर्डन करने के बाद मिलिटेंट ने अंदर से ग्रेनेड फायर थ्रो किया, फिर फायरिंग किया, हम रिटेलिएट किए। क्योंकि सिविलियन बीच में फंसे हुए थे इसलिए हम ऑपरेशन को रोक दिए। सिविलियन को पहले इवैक्यूएट किए वहाँ से, फिर आज अर्ली मॉर्निंग में इनकाउंटर रिज्यूम हुआ जिसमें तीन टेररिस्ट मारे गए। एक पाकिस्तानी एजाज, जिसको अबू हुरैरा बोलते हैं, एल ई टी का बहुत पुराना कमांडर यहाँ पर है, श्रीनगर पुलवामा में एक्टिव था, वो मारा गया और दो लोकल टेररिस्ट मारा गया।
अबू हुरैरा कश्मीर में साल दो हज़ार अठारह से एक्टिव था। तब उसका एरिया साउथ कश्मीर का त्राल और पुलवामा था, लेकिन साल दो हज़ार उन्नीस के बाद से ज़्यादातर श्रीनगर में एक्टिव हो गया था और कई वारदातों में शामिल रहा था।
युवाओं को भर्ती करना और नए टारगेट्स को तय करना इसका काम था। श्रीनगर में तीन पुलिस वालों की हत्या में अबू हुरैरा शामिल था। पुलवामा में हुए कई धमाकों में इसका सीधा हाथ था। हाल ही में पुलवामा अवंतीपोरा में फेल हुए आई ई डी हमलों में भी अबू हुरैरा शामिल था। कमांडर अबू हुरैरा के साथ जो दो लोकल आतंकी मारे गए वो उसकी मदद कर रहे थे। इनमें से एक ने तो हाल ही में उसे ज्वाइन किया था।
पुलवामा एनकाउंटर में एक पाकिस्तानी L E T T commander Abu Huraira भी मारे गए हैं, अलॉन्ग विथ दो लोकल टेररिस्ट के। अबू हुरैरा का मारे जाना जो है बहुत ही बड़ी उपलब्धि है सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए और उस, उनको हम बधाई देते हैं। उस इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है और वहाँ से आर्म्स और असला जो है रिकवर हुआ है।
आतंकियों के सफाई के बाद पुलवामा टाउन में कर्फ्यू लगा दिया गया। यहां की इंटरनेट सेवाएं भी बंद कर दी गई हैं, जिससे किसी दूसरी अवांछित घटना को रोका जा सके। जम्मू कश्मीर में पिछले तेरह दिनों में सोलह आतंकियों को मारा जा चुका है। इस साल अब तक छिहत्तर आतंकियों का सफाया हो चुका है।
और इसी बड़ी खबर पर हमारे साथ हमारे सहयोगी आसिफ कुरैशी जुड़ रहे हैं, ज्यादा जानकारी लिए हुए। आसिफ कुरैशी, अब तक छिहत्तर आतंकवादियों का खात्मा, पिछले तेरह दिन में सोलह आतंकी, लेकिन अबू हुरैरा एक बहुत बड़ा नाम और बहुत बड़ी कामयाबी।
बिल्कुल शोभना, जिस तरीके से फिलहाल हाल फिलहाल के दिनों में जो मुठभेड़ हुई है उसमें पाकिस्तानी मिलिटेंट्स का मारा जाना एक चिंता की बात है। सुरक्षा बलों का ये कहना है कि कम से कम तीन एनकाउंटर्स में जो पाकिस्तानी मिलिटेंट थे उनके साथ स्थानीय युवक भी थे, जिससे ये साफ लग रहा है कि जो पाकिस्तानी मिलिटेंट यहाँ पे हैं वो स्थानीय युवक को रिक्रूट करके उनको अपने साथ विभिन्न कार्रवाइयों में शामिल कर रहे हैं।
जी
और ठीक उसी का नतीजा ये हो रहा है कि जो हिंसाएं है वो बढ़ी है। लेकिन सुरक्षा बलों के लिए बड़ी कामयाबी की पिछले तेरह दिनों में तीन पाकिस्तानी मिलिटेंट्स को मार गिराया, उनके साथ जो स्थानीय युवक थे उनको भी मार गिराया और कहीं ना कहीं उस ट्रेंड को तोड़ने की कोशिश सुरक्षा बलों की तरफ से, जिसमें विदेशी मिलिटेंट बड़ी संख्या में यहाँ आने की फिराक में है ताकि यहाँ पे स्थानीय लड़कों को और ज्यादा रिक्रूट करके मिलिटेंसी को बढ़ाया जाए, क्योंकि पिछले कुछ समय से जो मिलिटेंट्स नए मिलिटेंट्स बनने का ग्राफ था वो नीचे जा रहा था, उसकी तरफ एक और प्रहार सुरक्षा बलों की तरफ से ये माना जा रहा है।
जी बिल्कुल
शोभना।
बिल्कुल आसिफ, ये विदेशी आतंकवादी भारत की धरती पर आते हैं और स्थानीय जो युवक हैं उनको बहला फुसलाकर आतंकवाद की ओर धकेलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस पूरी जानकारी के लिए। आगे बढ़ते हैं। Pakistan भले ही सीजफायर को मान रहा है, लेकिन उसका इतिहास देखते हुए भरोसा करना बेहद मुश्किल है। एल ओ सी पर हाल ही में दो बड़ी घुसपैठ नाकाम की गई। ऐसे में भारतीय फौज की तरफ से चौकसी बेहद बढ़ा दी गई है। एबीपी न्यूज संवाददाता अजय बाचरू ने हमें ग्राउंड जीरो से एक रिपोर्ट भेजी है, वो आप देखिए।
माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय।
एल ओ सी पर गोलीबारी बंद है, लेकिन सेना पूरी तरह चौकस है। Pakistan सीज फायर का पालन कर रहा है, लेकिन भारतीय फौज उसकी नीयत जानती है।
इसी साल पच्चीस फरवरी को भारत और Pakistan ने जम्मू कश्मीर में एल ओ सी और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर युद्ध विराम की शर्तों का सम्मान करने की बात कही थी, लेकिन Pakistan हमेशा की तरह युद्ध विराम की शर्तों के सम्मान के पीछे अपनी नापाक साजिशों को अंजाम दे रहा है, चाहे वो ड्रोन से हथियार गिराने का मामला हो या सीमा पार से घुसपैठ कराने की फिराक।
Pakistan की इसी बदनीयती को जानते और समझते हुए ही सीमा पर भारतीय सैनिकों की चौकसी और ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि एक महीने में दो बार घुसपैठ की बड़ी कोशिश हो चुकी है जिसे नाकाम किया जा चुका है। और भारतीय सेना को एक बार फिर पक्की खबर मिली है कि Pakistan ने आतंकियों के लॉन्चिंग पैड्स एक बार फिर सक्रिय कर दिए हैं।
एबीपी न्यूज इस समय मौजूद है जम्मू कश्मीर में भारत Pakistan की एल ओ सी पर सबसे संवेदनशील इलाके पुंछ में। पुंछ के ठीक सामने फॉरवर्ड कहूटा का वो इलाका दिखा रहे हैं जहां पर लगातार Pakistan भारत के खिलाफ साजिशें रच रहा है। ये जो सामने आप पहाड़ी का इलाका देख, देख रहे हैं और जहां पर आपको छोटे छोटे से घर दिखाई दे रहे हैं, ये दरअसल फॉरवर्ड कहूटा का इलाका है जो Pakistan अधिकृत कश्मीर का सबसे बड़ा लॉन्च पैड है। बताया जा रहा है कि यहाँ पर जैश और हिजबुल के आतंकियों को ट्रेन किया जाता है। न केवल ट्रेन किया जाता है बल्कि फॉरवर्ड कहूटा ही वो बड़ा लॉन्च पैड है जहाँ से इन आतंकियों को लॉन्च किया जाता है जम्मू के रजौरी और पुंछ के इलाकों में।
फॉरवर्ड कहूटा Pakistan अधिकृत कश्मीर का इलाका है, जो Pakistan के सबसे बड़े आतंकी लॉन्चिंग पैड में शुमार होता है। यहां से आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद और लश्कर ए तैयबा के आतंकी चौबीस घंटे भारत में घुसने की फिराक में रहते हैं।
फॉरवर्ड कहूटा का जो इलाका है ये चिरीकोट इलाके में आता है, जो Pakistan अधिकृत कश्मीर में है। और यहाँ पर न केवल फॉरवर्ड कहूटा बल्कि केरनी, मंदार और नेजापीर के बड़े लॉन्च पैड हैं, जहाँ से Pakistan लगातार भारत में आतंकी बेचने की भेजने की फिराक में रहता है। तो सामने आप टीवी पर पहली बार फॉरवर्ड कहूटा का वो इलाका देख रहे हैं जहां से Pakistan लगातार भारत के खिलाफ साजिशें रच रहा है और यहां पर हिजबुल और जैश के आतंकियों को ट्रेन कर भारत में भेजने की फिराक में है। लेकिन यहाँ सलाम करना होगा भारतीय सेना के जज्बे को, जो Pakistan की ऐसी हर नापाक साजिश पर न केवल नज़र रख रहा है बल्कि Pakistan की हर ऐसी नापाक साजिश को नाकाम कर रहा है।
तो एल ओ सी पर भारतीय सेना की मुस्तैदी हमने आपको दिखाई कि किस तरीके से सीमा पार से आतंकवाद देश में प्रवेश न कर पाए, उस पर रोक लगाने के लिए पूरी मुस्तैदी के साथ सेना लगी हुई है। आतंकी बनने का क्रैश कोर्स, अलकायदा में शामिल होने के पांच अध्याय, जी हां, आतंकवादी घटनाओं को अंजाम देने वाले पांच पार्ट। ये आपको किसी फिल्म के हिस्से लग रहे होंगे, लेकिन ये फिल्म नहीं है, हकीकत है। लखनऊ में जिन आतंकवादियों को पकड़ा गया उन सभी ने आतंक के इन पांच चैप्टर्स को पढ़कर, इन्हें पास कर बड़ा हमला करने की तैयारी की थी।
लखनऊ से पकड़े गए आतंकियों से पूछताछ में हुआ है बड़ा खुलासा। इस खुलासे ने सुरक्षा एजेंसियों को हैरान कर दिया है, क्योंकि उन्होंने आतंक के पांच पार्ट पढ़े, जिसके बाद सैकड़ों की जान लेने पर उतारू हो गए।
आतंक के पांच अध्यायों को पढ़कर ही आतंकियों का ब्रेन वॉश हो गया। उनके दिमाग में इस हद तक नफरत भर गई कि मासूमों की जान लेने के लिए बम भी बना लिए। एबीपी न्यूज़ आपको आतंक के इन्हीं पांच अध्यायों के बारे में आज बताएगा।
मिनहाज और मसीरुद्दीन ने ए टी एस को बताया है कि अलकायदा के भारतीय संगठन में शामिल होने के लिए उनके हैंडलर ने पांच स्टेप्स वाला क्रैश कोर्स कराया। इसी क्रैश कोर्स से पास आउट होने के बाद ही ये अलकायदा में शामिल हुए। आतंक के क्रैश कोर्स का पहला चैप्टर है पर्सनल चैट। सोशल मीडिया में शख्स किस तरह की चैट करता है वो आधार बनता है। हैंडलर चैट के जरिए उससे सवाल जवाब करके टोह लेता है।
हैंडलर पूछता है कि बताओ कौम के लोगों के साथ किस तरह और कितना गलत हुआ है। जिनके जवाब उसे अपनी योजना के मुताबिक मिल जाते हैं, उनका अगले चैप्टर के लिए चुनाव कर लिया जाता है।
आतंक के क्रैश कोर्स का दूसरा चैप्टर है माइक्रो कम्युनिटी। चैट से पहचान होने के बाद गिरोह को जानकारी दी जाती है। भाईजान बताकर जिहाद के लिए काम करने को ललकारा जाता है।
आतंक के क्रैश कोर्स का तीसरा चैप्टर है फिजिकल कॉन्टैक्ट। चैट और माइक्रो कम्युनिटी से संतुष्ट होने के बाद मिलने के लिए बुलाया जाता है। मुलाकात के बाद सबको अलग अलग टास्क दिया जाता है। टास्क को पास करने के बाद ही हैंडलर से मीटिंग कराई जाती है।
जैसे ही कोई शख्स इन तीन चैप्टर को पास कर लेता है, इसके बाद असली काम शुरू होता है। अगले दो चैप्टर के जरिए उसका ब्रेन वॉश किया जाता है, क्योंकि इसी के बाद नया भर्ती हुआ आतंकी बर्बादी मचाने के लिए तैयार हो चुका है।
लेकिन आतंक के क्रैश कोर्स के अगले दो चैप्टर को पढ़ाने से पहले चुने हुए नए आतंकियों को हर तरह से परखा जाता है। मसलन गुर्गों की इस पर नजर रहती है कि कौन टास्क को अच्छी तरह कर रहा है। उन्हें रोज के रोज ब्रीफिंग दी जाती है कि किसने अच्छा किया और जिसने अच्छा नहीं किया वो कैसे अपने आप को दुरुस्त करे। पूरी तरह से संतुष्ट होने के बाद ही इन्हें अगला चैप्टर पढ़ाया जाता है। आतंक के क्रैश कोर्स का चौथा चैप्टर है कंडक्टिंग ऑपरेशन। इसमें हमले की पूरी साजिश की तैयारी की जाती है। भर्ती हुए आतंकियों को बताया जाता है कि कब और कहां हमला करना है।
चौथे चैप्टर में ही नए आतंकियों को बताया जाता है कि उन्हें हैंडलर की तरफ से किस तरह की मदद मिलेगी और उन्हें अपने स्तर पर क्या इंतजाम करना है। इसके बाद आतंक के क्रैश कोर्स का आखिरी और सबसे अहम चैप्टर पढ़ाया जाता है।
आतंक के क्रैश कोर्स का पांचवा चैप्टर है A Q I S enabled. जो युवा आतंकी गतिविधियों में शामिल होते हैं उन्हें A Q I S enabled कहा जाता है। इसमें भी दो कैटेगरी होती है। पहली है A Q I S inspire और दूसरी है A Q I S led.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल बनारस के दौरे पर हैं। आठ महीने बाद मोदी बनारस में होंगे। कल से काशी के क्योटो बनने की मानो शुरुआत हो रही है। जापान की मदद से बनी रुद्राक्ष बिल्डिंग का पी एम लोकार्पण करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी एक जनसभा को संबोधित भी करेंगे, जिसके लिए बाकायदा सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए कुर्सियां लगाई जा रही हैं। खुद योगी आदित्यनाथ सारी तैयारियों का जायजा ले रहे हैं।
बनारस में मोदी जी आए हैं, खुशहाली लाए हैं ना।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बनारस दौरे से पहले गीत संगीत से स्वागत की तैयारी चल रही है।
पी एम बनारस आ रहे हैं, पी एम बनारस आ रहे, लोगों में बड़ा उत्साह है, लोगों में बड़ा उत्साह है।
गुरुवार को करीब आठ महीने बाद प्रधानमंत्री मोदी काशी जा रहे हैं। वैसे तो कार्यक्रम कई हैं, लेकिन जो सबसे अहम है वो है रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन।
भारत जापान मैत्री का प्रतीक तैयार, रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर तैयार, रुद्राक्ष कन्वेंशन।
टीवी स्क्रीन पर जिस शानदार बिल्डिंग का वीडियो आप देख रहे हैं उसी का नाम रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर है।
इस बिल्डिंग को जापान की मदद से बनाया गया है। बनारस की ये रुद्राक्ष बिल्डिंग भारत जापान मैत्री का प्रतीक है। जिस काशी को क्योटो बनाने का सपना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को दिखाया था, ये उसकी शुरुआत है। इमारत भगवान भोलेनाथ के अति प्रिय रुद्राक्ष की तर्ज पर बनी है। इसमें एल्यूमिनियम के एक सौ आठ रुद्राक्ष बने हैं। पी एम अपने दौरे में यहां रुद्राक्ष का पौधा भी लगाएंगे।
देश के प्रधानमंत्री और काशी के सांसद बनारस आने वाले हैं और हमारे पीछे ये रुद्राक्ष है। ये रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं सम्मेलन केंद्र के नाम से जाना जा रहा है। आपको बता दें कि जब जापान के उस वक्त के जो प्रधानमंत्री थे शिंजो आबे बनारस आए थे, तो उसके बाद इस रुद्राक्ष की नींव रखी गई थी। अब ये रुद्राक्ष बनकर तैयार है। प्रधानमंत्री यहाँ आएंगे और जिस वक्त प्रधानमंत्री रुद्राक्ष में होंगे, जापान डेलीगेसी से जुड़े लोग भी रुद्राक्ष में होंगे। और प्रधानमंत्री, आप देखिए जो सामने बागीचा है जिसे जापान के तर्ज पर विकसित किया गया है, उस बागीचे को देखिए। तो इस परिसर में प्रधानमंत्री रुद्राक्ष का एक पौधा भी लगाएंगे जो काशी की प्रकृति को दर्शाएगा। काशी नगरी महादेव की नगरी बोली जाती है और यहाँ पर रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर है और यहाँ पर रुद्राक्ष का पौधा लगाकर प्रधानमंत्री विश्व शांति का संदेश देंगे।
जापान की मदद से एक सौ छियासी करोड़ में यह बिल्डिंग बनकर तैयार हुई है। साल दो हज़ार पंद्रह में जब जापानी पी एम शिंजो आबे यहां मोदी के साथ आए थे, तब इसकी नींव पड़ी थी। तीन एकड़ में फैले इस कन्वेंशन सेंटर में ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर से लेकर एक आलीशान हॉल भी है। वियतनाम से मंगाई गई कुर्सियों पर बारह सौ लोग एक साथ बैठकर कोई कार्यक्रम देख सकते हैं। इसका डिजाइन भी जापान की एक कंपनी ओरिएंटल ग्लोबल ने तैयार किया है। रुद्राक्ष से ही पी एम सात सौ पंद्रह करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण और आठ सौ पचास करोड़ के प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास करेंगे। रुद्राक्ष का क्रेज देखिए कि वाराणसी के कारोबारी ने अंग वस्त्र पर रुद्राक्ष लिखवा दिया, तो दूसरे कारोबारी ने रुद्राक्ष बिल्डिंग के मॉडल का खिलौना बना दिया। ये प्रधानमंत्री को भेंट किए जाएंगे। प्रधानमंत्री काशी को दो रोपैक्स बोट और एक क्रूज की सौगात भी देने वाले हैं। पी एम जिस रोरो बोट को बनारस को भेंट करेंगे, उसकी क्षमता दो सौ सीटों की है। इस पर गाड़ियों को ले जाने की भी व्यवस्था है।
पी एम वाराणसी आने वाले हैं और पी एम काशी को इस रोपैक्स बोट की सौगात देंगे। ये रोपैक्स बोट ही नहीं बल्कि पर्यटन विभाग का जो क्रूज है उसकी भी सौगात काशी को मिलने वाली है। ये रोपैक्स खास है और आपको बता दें कि यहाँ इस बोट में दो सौ कुर्सियां हैं, यानी दो सौ लोगों को एक साथ ले जाया जा सकता है, गंगा में घुमाया जा सकता है, गंगा का दर्शन कराया जा सकता है। तो पर्यटन के लिहाज से ये रोपैक्स बोट खास है। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इस रोपैक्स बोट में ट्रक भी रखी जा सकती है, यानी मालवाहक भी है।
प्रधानमंत्री मोदी बी एच यू कैंपस में सभा को संबोधित करने वाले हैं। कैंपस के आसपास का इलाका चमकाया जा रहा है और जिस जगह प्रधानमंत्री भाषण देंगे वहां सोशल डिस्टेंसिंग के साथ कुर्सियां लगाई गई हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल एक बार फिर से अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी आ रहे हैं। उन्हें यहाँ कई कार्यक्रमों में शिरकत करनी है, लेकिन सबसे प्रमुख कार्यक्रम है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में इस ग्राउंड में होने वाला। यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तकरीबन डेढ़ सौ योजनाओं का शिलान्यास करेंगे, लोकार्पण करेंगे। उसके लिए यहाँ पर खास तैयारियां की गई हैं और हम आपको दिखा दें कि इसके लिए एक बड़ा सा ये मंच बनाया गया है। यहीं से सभी परियोजनाओं का शिलान्यास व लोकार्पण किया जाएगा। उसके ठीक पीछे आप देख सकते हैं कि मंच पर पीछे की तरफ एक बड़ी सी स्क्रीन लगाई गई है। इस पर जिन परियोजनाओं का लोकार्पण व शिलान्यास होगा वो यहाँ लोगों को दिखाया जाएगा। तकरीबन पंद्रह सौ लोगों के यहाँ बैठने की व्यवस्था की गई है। कुर्सियाँ जो है वो काफ़ी दूर दूर लगाई गई हैं। कोविड प्रोटोकॉल का पूरी तरीके से यहाँ पर पालन किया जाएगा।
पी एम नरेंद्र मोदी अपने दौरे में वाराणसी के सर सुंदरलाल हॉस्पिटल की एम सी एच विंग का भी उद्घाटन करेंगे। कोरोना की तीसरी लहर के मद्देनजर महिलाओं और बच्चों के बेहतर इलाज के लिए ये अलग विंग तैयार की गई है। इसमें सौ बेड का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, जिसमें मां और बच्चे एक साथ रह सकते हैं। पी एम मोदी यहां पर वाराणसी के बीस से पच्चीस विशेषज्ञ डॉक्टरों से कोरोना की तीसरी आशंकित लहर के बारे में आमने सामने संवाद भी करेंगे।
तो हम आपको बताएं कि प्रधानमंत्री मोदी का कल का क्या कार्यक्रम होगा। सुबह साढ़े दस बजे एयरपोर्ट पहुंचेंगे प्रधानमंत्री। ग्यारह बजे दो सौ अस्सी परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास होगा। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आने वाले जो विधानसभा चुनाव है उत्तर प्रदेश में, कहीं ना कहीं उसका बिगुल फूंकने की भी तैयारी बी जे पी की तरफ से। बारह बज के बीस मिनट पर रुद्राक्ष, जो कि जापान की मदद से एक इमारत बनाई गई है, उसका लोकार्पण करेंगे। दो बजे एम सी एच विंग में डॉक्टर्स के साथ प्रधानमंत्री मोदी की खास बातचीत होनी है। तीसरी लहर का खतरा जिस तेजी के साथ बना हुआ है, उसी को देखकर ये बातचीत बहुत अहम होगी। लगभग तीन बजे काशी से प्रधानमंत्री मोदी रवाना होंगे। तो ये हमने आपको बताया कि प्रधानमंत्री मोदी का क्या कार्यक्रम रहेगा कल काशी में। हमारे साथ हमारे सहयोगी रणबीर जुड़ रहे हैं ज्यादा जानकारी लिए हुए, और नीरज पांडे भी हमारे साथ बने हुए हैं। आ, मैं नीरज पांडे का पहले रुख करना चाहूंगी। नीरज पांडे, प्रधानमंत्री मोदी लगभग आठ महीने बाद वाराणसी जा रहे हैं, क्या ये माना जाए कि आने वाले विधानसभा चुनावों का बिगुल फूंकने की तैयारी बी जे पी की?
देखिए, इसे चुनाव से जोड़कर देखना उचित नहीं रहेगा, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र में आ रहे हैं और ये आठ महीने इसलिए लग गए क्योंकि कोरोना की वजह से ज़्यादातर मूवमेंट नहीं हो पा रहा था दिल्ली से, इस वजह से वो आठ महीने बाद वाराणसी आ रहे हैं। आमतौर पर देखा जाए तो हर तीन महीने में वो चार महीने में एक बार वाराणसी का विजिट जरूर करते हैं किसी न किसी कार्यक्रम के माध्यम। लेकिन इसके अलावा भी वाराणसी से वो लगातार जुड़े रहे हैं, चाहे वो कोविड काल के दौरान वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यहाँ के लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बातचीत हो, सरपंचों के साथ बातचीत हो, स्थानीय नेताओं के साथ बातचीत हो, या वाराणसी के दूसरे मामलों में लगातार उनकी सक्रियता रही हो। तो वाराणसी के साथ तो उनका बहुत अद्भुत जुड़ाव है, क्योंकि दो हज़ार चौदह में जब वो चुनाव लड़ने आए थे तो चुनाव लड़ने से पहले ही उन्होंने कहा था कि मुझे माँ गंगा ने बुलाया, और उसके बाद से जब से वो यहाँ चुनाव का उन्होंने पर्चा दाखिल किया और उसके बाद लगातार आप देखिए तो बनारस के साथ वैसा ही रिश्ता वो बनाकर रखते हैं जैसे कि उनका गुजरात के साथ रिश्ता है।
जी
यानी कि सांसद हैं, लेकिन सांसद के साथ साथ चूंकि देश के प्रधानमंत्री हैं इसलिए व्यस्तता उनकी बहुत है, लेकिन उसके बावजूद हर तीन महीने में कोशिश होती है उनकी कि वाराणसी में ना सिर्फ विजिट किया जाए या किसी न किसी माध्यम से बनारस के लोगों से इंटरेक्ट जरूर किया जाए। तो पिछले आठ महीनों में देखा, कई बार हमने देखा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उन्होंने बनारस के विकास के लिए, चाहे कोविड की रोकथाम के मामले में हो, लगातार वो सक्रिय रहे।
जी
हाँ, ये ज़रूर है कि आठ महीने बाद अब जब वो बनारस आ रहे हैं तो ये दौरा उनके लिए बहुत खास है। इसलिए खास है क्योंकि चार बहुत ही महत्वपूर्ण जो परियोजनाएं हैं उसको बनारस के लोगों को समर्पित करने जा रहे हैं।
बिल्कुल ठीक है नीरज पांडे,
इसके अलावा जो विकास की तमाम योजनाएं हैं जो करीब आठ सौ करोड़ की हैं, उसका लोकार्पण और उसका शिलान्यास भी करेंगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण दौरा है इस बार का बनारस का उनका।
बिल्कुल ठीक है। रणबीर भी मेरे साथ लगातार बने, आऊंगी नीरज पांडे मैं आपके साथ, आपके पास।
जी।
रणबीर भी मेरे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। रणबीर, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आठ महीने बाद बनारस पहुंच रहे हैं, खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्थिति का जायजा ले रहे हैं, सारी तैयारियों को वो खुद देख रहे हैं, और कल जो सबसे बड़ी एक कहा जाए कि उद्घाटन जो उनको करना है वो रुद्राक्ष इमारत का करना है, तो क्या तैयारियां?
और देखिए, कल की अगर कार्यक्रम की बात करें, सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए की योजनाओं का लोकार्पण है और आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास है, यानी लगभग पंद्रह सौ तिरासी करोड़ रुपए कुल हो रहे हैं जिसका कल लोकार्पण और शिलान्यास होना है। और रुद्राक्ष तो महत्वपूर्ण है ही है। शिंजो आबे दो हज़ार पंद्रह में आए थे, ये गिफ्ट एक तरह से शिंजो आबे ने भारत को दिया है, वाराणसी को दिया है, क्योंकि वो वाराणसी आए थे, गंगा आरती देखा था। लेकिन अगर वाराणसी शहर की बात करें तो ये दौरा बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि काशी आने वाला हर आदमी बाबा विश्वनाथ का दर्शन करने जाता है, गोदौलिया चौक पे जाता है। और गोदौलिया चौक पे जिस तरह से भीड़ भाड़ वाला इलाका था, वहाँ एक
रणबीर, छोटा सा जवाब, क्या इसे आने वाले विधानसभा चुनाव से इस दौरे को जोड़ा जाना चाहिए?
देखिए, राजनेता कुछ भी करता है तो उसके राजनीतिक मायने होते हैं और प्रधानमंत्री आ रहे हैं, छः सात महीनों बाद चुनाव होना है, तो जाहिर तौर पे इसको चुनाव की दृष्टि से भी देखा जाए, लेकिन पूरी तरीके से चुनावी स्टंट इसको नहीं कह सकते हैं, क्योंकि पी एम इससे पहले भी जब भी आए हैं काशी को कुछ ना कुछ दिया है, काशी के डेवलपमेंट के लिए काम किया है। और ये जो योजनाएं थी, ये कई सारी योजनाएं शुरू होनी थी पहले ही, लेकिन पी एम चूंकि आ नहीं पाए थे।
जी रणबीर और नीरज, आप बने रहिए। मैं अपने दर्शकों को दिखाना चाहती हूं और समझाना चाहती हूं कि कल क्या क्या सौगात काशी के लोगों को मिलने जा रही है। तो ये हमने खास ग्राफिक्स तैयार किए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कल आठ महीने बाद दौरा है। सात सौ चौवालीस करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी करेंगे, क्योंकि कल वो बनारस में होंगे। आठ सौ उनतालीस करोड़ की परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे, यानी काशी के लोगों को एक बहुत बड़ा तोहफा प्रधानमंत्री मोदी का मिलने जा रहा है। Centre for skill and technical support का शिलान्यास भी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया जाएगा। जल जीवन मिशन के तहत एक सौ तिरालीस परियोजनाओं की शुरुआत की जाएगी। तो काशी, जिसको ये कहा गया था कि काशी को कोटो बनाना है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन भी प्रधानमंत्री मोदी करेंगे। ये तमाम वो योजनाएं जिनको पूरा किया गया है और कुछ का शिलान्यास होना है। बी एच यू की मैटरनिटी विंग का निरीक्षण भी प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया जाएगा। डॉक्टर्स के साथ भी वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे। कोविड की तैयारियों की समीक्षा भी प्रधानमंत्री करेंगे। बी एच यू में जनसभा में वो शामिल भी होंगे। दिल्ली में आज तेज बारिश हुई है, लोगों को गर्मी से राहत जरूर मिली है। आज लगातार दूसरा दिन है दिल्ली में जब ये बारिश हुई है। मौसम अभी भी बारिश की तरह का ही बना हुआ है, यानी बदली छाई हुई है। दिल्ली में कल मानसून ने दस्तक दी थी, आज दूसरा दिन जो बारिश हुई उसकी वजह से कई इलाकों में जल भराव की खबरें भी हमें मिल रही हैं। ट्रैफिक पुलिस के ने ट्विटर पर आजादपुर इलाके की तस्वीरें साझा की। इस वीडियो में अंडरपास में पानी भरा हुआ है और एक ऑरेंज लाइन बस भी फंसी हुई दिखाई दे रही है। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक अंडरपास से पानी निकालने के लिए तीन पंप्स लगाए गए हैं। पुलिस ने अंडरपास का इस्तेमाल न करने की अपील की है ट्विटर के जरिए। तो आप देख सकते हैं। हालांकि सवाल ये भी खड़ा होता है डिजाइनिंग को लेकर, प्लानिंग को लेकर कि इस तरीके के कैसे अंडरपास बनाए जाते हैं जिनमें बरसात के दौरान पानी भर जाता है। आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र के जालना से जो तस्वीरें आई हैं उसकी बात कर लेते हैं। बाढ़ के पानी में एक बुजुर्ग के बहने का लाइव वीडियो सामने आया है। हालांकि बुजुर्ग को कुछ लोगों ने मिलकर बचा लिया, लेकिन ये तस्वीर इतना बताने के लिए काफी है कि लापरवाही तो बिल्कुल ना करें। बारिश और बाढ़ की वजह से नदी नाले इन दिनों देश भर में उफान पर हैं। अगर आपके इलाके में बाढ़ बारिश है तो ऐसी गलती बिल्कुल ना करें।
तो महाराष्ट्र से आपने ये तस्वीरें देखी। हमारी आपसे यही अपील कि किसी भी तरीके से कोई ऐसा काम ना करें जिससे आपकी जान जोखिम में आए। अब बात रेगिस्तान की, रेगिस्तान के राज्य राजस्थान की, जहां भारी बारिश इस समय हो रही है। राजस्थान तस्वीरें सीकर से आई हैं, जहां बारिश के बाद शहर के कई इलाकों में चार फीट तक पानी भर गया है। सड़कों ने तालाब का रूप ले लिया तो दुकानों में पानी भरने तक की नौबत आ गई। और ये वो राज्य है जिसमें रेगिस्तान है, तो ये तस्वीरें ज़रूर हैरानी भरी हैं। और मौसम में किस तरीके से बदलाव हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, उसका उदाहरण पूरी दुनिया से देखने को मिल रहा है। और ये तस्वीरें उसी की गवाह हैं। राजस्थान के सीकर में आप देख सकते हैं कैसे सड़कें जो हैं वो नदी और नाले में तब्दील हो गई। तो सड़कों पर चार फीट तक पानी भरा। दिल्ली से भी हमने आपको तस्वीरें दिखाई कैसे अंडरपास में पानी भर गया। महाराष्ट्र की तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई, नदी नाले सभी उफान पर हैं, किस तरह से एक बुजुर्ग की जान मुश्किल से बचाई गई। और लगभग पूरे देश से इस समय ऐसी ही तस्वीरें सामने आ रही हैं। ड्रेनेज की व्यवस्था पूरे देश के हर शहर में कैसी है वो हम हिंदुस्तानियों से बेहतर कोई नहीं जानता। थोड़ी भी बारिश होती है तो इसी तरह से पानी भर जाता है और इस समय तो जमकर मानसून बरस रहा है, तो ऐसी तस्वीरें लगभग हर दूसरे शहर से सामने आ रही हैं। आपको दिखाते हैं महाराष्ट्र के पुणे का एक वायरल वीडियो, जहां कार के बोनट पर बैठकर फोटोशूट करना दुल्हन को महंगा पड़ गया। पुणे में गाड़ी के आगे बोनट पर बैठी दुल्हन फोटोशूट करवा रही थी। पुलिस ने इस महिला का चालान काट दिया है।
थांब थांब गाडी थांब
वीडियो पुणे के दिवे घाट इलाके का बताया जा रहा है। ये देखिए आप इस वीडियो को, दुल्हन बोनट पे बैठी हुई है, जान को जोखिम में डालना है हाईवे के ऊपर। और इस रफ्तार से अगर आप हाईवे पे गाड़ी चला रहे हैं, जहां एक तय रफ्तार से गाड़ी चलानी होती है, तो एक्सीडेंट के चांसेस भी पैदा हो जाते हैं।
थांब थांब गाडी थांब।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।